और वहीं चलिए आपको सीधा लिए चलते हैं हिमाचल, जहां पर गृह मंत्री amit shah जनसभा को संबोधित करें, क्या कुछ कह रहे हैं।
भाई गारंटी की तो इसकी वैल्यू है जिसकी कोई इज्जत और आबरू हो। आपकी गारंटी को कौन मानेगा बताओ भला, कोई मानेगा? मानेगा? जिन लोगों ने दस साल के अंदर बारह लाख करोड़ के घपले घोटाले भ्रष्टाचार किया, उनकी गारंटी को ये हिमाचल की चतुर सुजान जनता मानेगी क्या? राहुल बाबा, हिमाचल की माताओं को क्या समझ रखा है, ऐसे ही गारंटी बांटते घूमते हो? ये गारंटी से नहीं मानते हिमाचल वाले, कंक्रीट काम मांगते हैं। मैं आज यहां आया हूं, हिमाचल का भी हिसाब दूंगा, देश की सरकार का भी हिसाब दूंगा। माताओं, भाइयों, बहनों, नरेंद्र मोदी जी ने तेरह करोड़ गरीब माताएं और हिमाचल की एक लाख अड़तीस हजार घरों में फ्री ऑफ कॉस्ट गैस का सिलेंडर भेजने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। साठ साल सरकार चलाई आपने, तीन तीन चार चार पीढ़ी तक सरकार चलाई, सिर्फ बारह करोड़ सिलेंडर बांट पाए थे, वो भी शहरी क्षेत्र के अंदर, पहाड़ियों की चोटियों पर नहीं, बर्फीले गांव में नहीं। मोदी जी ने बर्फीले गांव हो या पहाड़ की चोटी हो, माताओं बहनों को, गरीबों को गैस का सिलेंडर देने का काम किया है। दस करोड़ घरों के अंदर आजादी के पैंसठ साल के बाद पहली बार बिजली पहुंचाने का काम किया है। तीन करोड़ लोगों को घर देने का काम किया है। देश के साठ करोड़ से ज्यादा लोगों को आयुष्मान भारत का कार्ड देकर पांच लाख तक का स्वास्थ्य का सारा खर्चा समाप्त कर दिया। और हिमाचल वालों को तो हिमाचल वालों को तो डबल फायदा है। आयुष्मान भारत योजना तो है, जो बच जाते थे उनके लिए जयराम जी हिम केयर योजना लाकर आए, सभी को ये फायदा मिल रहा है भाई। माताओं, भाइयों, बहनों, congress के पास हिसाब देने के लिए कुछ नहीं। मुझे बताओ, एक कश्मीर हमारा है या नहीं है? जरा जोर से बोलो, ऊपर वाले भी बोले है या नहीं है? धारा तीन सौ सत्तर हटनी चाहिए थी क्या नहीं हटनी चाहिए थी? सत्तर साल से congress पार्टी jawahar lal nehru की गलती, ये धारा तीन सौ सत्तर को अपनी गोदी में बच्चे की तरह सहला रही। कोई नहीं मानता था कि धारा तीन सौ सत्तर जो टेम्पररी है कभी भी जा सकती है। आपने दूसरी बार मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाया, पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को मोदी जी ने धारा तीन सौ सत्तर को उखाड़ कर फेंक दिया। और आज हमारा प्राण से प्यारा कश्मीर हमेशा के लिए भारत के साथ जुड़ गया है। माताओं, भाइयों, बहनों, जब संसद में बिल लेकर गया, पूछना है congress वालों को, कम्युनिस्ट पार्टी, सपा, बसपा, ममता, समता, जितनी पार्टियां हैं वो सारी कहती थी धारा तीन सौ सत्तर मत हटाइए, खून की नदियां बह जाएगी। अरे राहुल बाबा, धमकी किसको देते हो भाई? ये हट भी गई, खून की नदियां छोड़ो, कंकर चलाने की हिम्मत नहीं है, कंकर चलाने की।
वहीं amit shah चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने congress सरकार और राहुल गांधी पर तंज कसते हुए हमला बोला और कहा कि congress ने साठ साल में कुछ भी कार्य नहीं किया और हिमाचल की जनता को दस साल से मूर्ख बनाया गया है। और इसी के साथ।